जय श्री कृष्णा दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है पितृपक्ष शुरू होने वाले हैं, पितृपक्ष की श्राद्ध शुरू होने वाली है, वो भी उनतीस सितंबर से, दिन है शुक्रवार। अगर जीवन में जब समस्याएं बहुत सारी हैं, कुंडली में आपके पितृदोष है, घर में पितृदोष है, आपके बच्चों के विवाह की बात करने जाते हैं, बात पक्की होते होते टूट जाती है, तो वो पितृदोष है। आपके घर में कोई गर्भ धारण कर रखा और उसका मिसकैरेज हो जा रहा है तो वो भी पितृदोष है। आपके घर में पैसा आ रहा है, किसी की बीमारी पे खर्च हो जा रहा है, वो भी पितृदोष है। बच्चे नौकरी में इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं मगर सक्सेस उन्हें नहीं मिल पा रही, वो भी पितृदोष है। व्यापार में वृद्धि होते होते पैसा आते मगर हो जाता है नुकसान, कहीं पैसा आप लगा रहे उसमें पैसा अटक जा रहा है, पैसा घर में आ नहीं रहा है, ये भी पितृदोष का कारण है। कभी ना कभी घर में छोटी मोटी दुर्घटनाएं हो जाती है, सब पितृदोष है। आपके जब पितर प्रसन्न नहीं होते हैं तो आपको ये पितृदोष का भुगतान करना पड़ता है। तो इससे अच्छा है कि आप इन परेशानियों को झेलें तो अपने पितरों को ना प्रसन्न कर लें। अब देखिए, किसी की क्षमता नहीं है कि वो पिंडदान सही रूप से कर सके। जब हमारे पितरों का पिंडदान अच्छे से नहीं होता तो ये सब चीज़ें समस्याएं के रूप में हमारे सामने आती हैं। बच्चों की कुंडलियों में पितृदोष निकल जाता है, घर में पितृदोष निकल जाता है, तो इस तरह की स्थिति हो तो फिर क्या करें। देखिए, जब लोग गया जी नहीं जा पा रहे, अब किसी की क्षमता नहीं है कि वो इतना खर्चा कर सके कि गया जी चले जाएं और जाके अपने पितरों के लिए कुछ पिंडदान करके आएँ या कोई दान कर सके, तो फिर ऐसी स्थिति में एक छोटा सा काम तो आप सब कर ही सकते हैं ना। वो बहुत सरल और बहुत ही सटीक से अगर आप करते हैं तो आपके पितृ बहुत प्रसन्न होंगे और आपको अपने पितरों का जो क्रोध है, श्राप है, वो आशीर्वाद में बदल जाएगा और उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा, वो प्रसन्न होंगे। तो अपना उपाय बताने से पहले आप सबसे एक निवेदन करना चाहती हूँ कि अगर वीडियो पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करते समय बेल के बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुँचे। तो आपने करना क्या, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो दक्षिण दिशा होती है हमारे घर की, वो होते हैं हमारे पितरों की। तो जो दक्षिण दिशा में आप क्या करें, रात्रि में अपनी रसोई को तो सबसे पहले रसोई को हमेशा साफ करके रखें और आप ये पहले दिन से लेकर पूरे अमावस तक, ये पूरे पंद्रह सोलह दिन आपने ये उपाय बंद नहीं करना है, आपने करना ही करना है। अपनी रसोई घर को पूरा साफ कर लें। साफ करने के बाद जो घर की महिलाएं हैं, घर आपके रसोई घर में जहाँ पानी का स्थान है, आरओ लगा हुआ है या आप जहाँ पानी भर के पीने के लिए रखते हैं, ऐसी जगह है आपके रसोई घर में, तो आपने एक दीपक मिट्टी का वहाँ पे जला देना है उस पानी के स्थान पे अपने पितरों का नाम लेकर। अगर देखिए, अगर आपके घर में ऐसी कोई जगह नहीं है, आरओ लगा है मगर आप वहाँ पे नहीं दिया जला पा रहे हैं, तो फिर ऐसी कंडीशंस में, ऐसी स्थिति में आप क्या करें, आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, वो उसके लिए भी मैं उपाय आपको बता रही हूँ। अगर आप ये कर सकते हो तो अपनी रसोई घर की दक्षिण दिशा में ज़रूर से ज़रूर एक दीपक रात को जला दें।
नहीं पॉसिबल हो रहा तो एक बर्तन ले लें, बर्तन में आप पानी भर लें। कांच का बर्तन लेंगे तो अच्छा है, नहीं तो आप स्टील का भी बर्तन ले लें, उसमें रात में पानी भरे और आपका जो घर का बैठक है, जो बीच सेंटर की जो जगह होती है वहाँ पे या बैठक में भी आप टेबल के ऊपर इस पानी को रखकर वहाँ पे दीपक जला दें और अपने पितरों का स्मरण कर लें। इस तरह से रोज रात को आप ये दीपक एक ज़रूर से ज़रूर जलाएं। अब दूसरा जो खास उपाय है, घर की आपकी जो दक्षिण दिशा है, आपके घर में जो दक्षिण दिशा है आप उसको देख लो अच्छे से वास्तु के हिसाब से। दक्षिण दिशा में आपके जो पूर्वज हैं, आपके जो पितर हैं, उनकी फ़ोटो को लगा के उन्हें चंदन की माला पहनाएं और रोज़ सुबह वहाँ पे धूप अगरबत्ती ज़रूर दिखाएं, खुशबूदार बना के रखें। और फूल अगर आप चंदन की माला पहना रहे हैं तो फिर वो तो आपने एक बारी पहना दी, अगर आप ताज़े फूल की माला डेली पहना रहे हैं तो उन्हें डेली चेंज करेंगे, बासी नहीं रहने देंगे, आप उन्हें बदल दीजिए रोज़ के रोज़। और रोज़ धूप बत्ती अगरबत्ती ज़रूर जलाएं। इस तरह से आप सुबह करें। अब वहीं पे आपने जहाँ पे आपने उनकी फ़ोटो लगा रखी है तो रोज़ रात को आपने करना क्या है, एक आप आटे का दीपक बना लें। दीपक ऐसा होगा, एक मुखी दीपक आप बनाएंगे, आटे का एक मुखी दीपक बनाएंगे। इसके अंदर सरसों का तेल डालेंगे, कुछ आपने काला तिल डाल देना है इसके अंदर। काला तिल डाल के इसमें आपने रुई की लंबी बत्ती बनानी है। देखिए आपके पूर्वज लंबे, मतलब आपकी जो पीढ़ियाँ लंबे तक चले तब लंबी बत्ती बनती है। तो अपने पूर्वजों के समक्ष आपने लंबी बत्ती बनानी है कि आपकी जो परिवार है वो काफ़ी पीढ़ियों तक रहे और हमेशा सुख समृद्धि बरकत बनी रहे। तो इसलिए आप लंबी बाती बनाएंगे, गोल बाती नहीं रखेंगे यहाँ पे, लंबी बाती बना के। अब आपने एक गिलास में पानी भी ज़रूर लेना है और ये दीपक आपने अपने जो पूर्वज हैं, जो भी पितर हैं आपके, उनकी फ़ोटो के पास आपने ये दीपक को जलाना है। मगर दीपक का मुख आप कहाँ पे रखेंगे, दक्षिण दिशा। दक्षिण दिशा की तरफ इसका मुख करके इस दीपक को जला देंगे और वहीं पे एक गिलास पानी रख देंगे। इस तरह से भी आप ये कार्य कर सकते हैं। मगर ये आप अगर पहले दिन से शुरू करें, श्राद्ध पक्ष जब शुरू होता है उनतीस सितंबर से, उसी दिन की रात्रि से लेकर आपने अमावस्या की रात्रि तक का ये कार्य करना ही करना है, बंद नहीं करना है आपने। लगातार आप इस तरह से करेंगे और जब आप ये दीपक प्रज्वलित करेंगे तो पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट आप वहीं बैठ के, कोई माला जाप से नहीं करना है, सिर्फ आपने ओम पितृभय नमः मंत्र होता है, उस मंत्र को आपने सिर्फ जपना है, माला से जाप नहीं करना है। आपने ऐसे ही बैठ के बस आप एक टाइमिंग अंदाज़ा लगा लें कि दस पंद्रह मिनट आप बैठे हैं, उतनी देर बैठें और ओम पितृभय नमः मंत्र का जाप आप करते रहें। अपने पितरों से प्रार्थना करें कि आपसे जो भी भूल चूक हो गई है या जो भी वो कार्य नहीं कर पाए जिसकी वजह से वो रूठे हुए हैं या आपके घर में जो भी परेशानियां चल रही हैं उन्हें वो दूर करें। इस तरह से आप दस पंद्रह मिनट ज़रूर से ज़रूर उस दीपक के समक्ष बैठे। अब घर की महिलाएं भी कर सकते हैं, घर के पुरुष भी कर सकते हैं, घर के बच्चे, कोई भी इस उपाय को करें, मगर करे ज़रूर, इसे आपने गैप नहीं करना है, कंटिन्यू आपने इस तरह से करना है।
ये हो गया दीपक का उपाय। अब आप अपने मुख्य दरवाजे पे अमावस्या की रात्रि में, अमावस को देखो सभी सब करते हैं, तो पूर्णिमा और अमावस आप एक रोटी बना लीजिए। रोटी आप बनाएंगे रात्रि में, जब आपने साफ़ सुथरी रोटी बनानी, जूठा ना हो। रोटी बनाने के बाद आपने इसके ऊपर सरसों का तेल अच्छे से लगा देना है और थोड़ा सा काला तिल छिड़क देना है। इसके ऊपर आपने आटे का चौमुखी दीपक बनाएंगे और ये दीपक आप इसके ऊपर रख कर और अपने मुख्य दरवाजे पर प्रज्वलित कर देंगे। ये दीपक पूरी रात भर जलता रहे, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। ये आपने पूर्णिमा वाले मतलब श्राद्ध पक्ष जब शुरू हो रहा है पहले दिन भी करना है और यही उपाय आपने अमावस वाले दिन भी करना है, जो पितृपक्ष की अमावस्या होगी उस दिन। इस तरह से आप ये दीपक प्रज्वलित करेंगे दक्षिण दिशा में रखकर, ये पूरा जलने लगेगा। अगले दिन सुबह आप क्या करेंगे, इसमें से बाती हटा देना और फिर ये रोटी और जो ये आटे का दीपक बनाया ये आप गौ माता को खिला देना। इस तरह से आप अपने पितरों को प्रसन्न कर सकते हैं, उनके क्रोध को शांत कर सकते हैं। उन्हें याद कीजिए, उनको अच्छे से मनाइए। ये पितृपक्ष के जो सोलह दिन होते हैं उन्हें मनाकर अपने जीवन की कष्ट और परेशानियों को दूर कर लीजिए। छोटे छोटे से उपाय है, ज़रूर कीजिए, जीवन में परिवर्तन आएगा। जो भी परेशानियां चल रही है वो धीरे धीरे यूं ही टल जाएगी। साल में एक बार पंद्रह दिन ही तो आपने अपने पितरों को याद करना है। जो भी भूल चूक उसके लिए क्षमा याचना मांगे और इस तरह से अपने पितरों को प्रसन्न करें। और हाँ, आपकी जो क्षमता हो, क्षमता अनुसार आप क्या करें, जो दान कर सकते हैं ज़रूर से ज़रूर दान करें। कभी भी किसी भी टाइम इन श्राद्ध पक्ष में आप दान जो भी कर सकते हैं अपनी क्षमता अनुसार दान करें। किसी भी गरीब को खाना खिलाएं, गरीबों को दवाइयाँ बांटें, कपड़े दें, जो आपकी क्षमता हो क्षमता अनुसार ज़रूर से ज़रूर दान करना चाहिए। और आपके लिए पॉसिबल हो तो इस श्राद्ध पक्ष में गंगा स्नान, जमुना स्नान या कोई भी पवित्र नदी का स्नान अवश्य करें। अगर पॉसिबल नहीं हो पा रहा, आप नहीं किसी स्नान पे जा पा रहे हैं, तो अपने नहाने वाले पानी में ही गंगा जल की कुछ बूंदें मिला लें और फिर स्नान कर लें। इससे भी अच्छा होता है। और साथ में थोड़ा सा काला तिल भी साथ में साथ डालें। आपके जो पितृदोष है आपकी कुंडली में वो भी शांत होते हैं, घर के पितृदोष शांत होते हैं। तो ये छोटा सा उपाय ज़रूर से ज़रूर करें। जय श्री कृष्ण।
जय श्री।